संपूर्ण देश वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से जूझ रहा है और ऐसे में आज चौदह अप्रैल है, यानी कि आज तक जो है वो Lockdown है और कल से जो है पंद्रह अप्रैल से तीन मई तक Lockdown टू पॉइंट ओ की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में कई राजनीतिक दल और कई सामाजिक संगठन जो है वो ज़रूरतमंदों तक राहत सामग्री के साथ साथ खाने पीने की इंतज़ाम में लगे हुए हैं। ऐसे में हम मौजूद हैं Jharkhand के हज़ारीबाग में, जहाँ मोहल्ला किचन की शुरुआत की गई है, जहाँ से प्रतिदिन क्षेत्र के तीन सौ परिवारों को दोपहर का भोजन करवाया जाता है। आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि यही वो जगह है जहां पर जो है दोपहर की भोजन बनाई जाती है और लोगों तक यहां पर होम डिलीवरी की जाती है, ताकि इस Lockdown में कोई घर से बाहर भी ना निकले। और यही कमेटी के लोग हैं जो घरों तक जो है लोगों को खाना पहुंचाते हैं। और अभी जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि यहाँ तीन लोग बैठे हुए हैं जो कि खाना को फूड पैकेज में पैक कर रहे हैं और इसके बाद यहाँ से जो है दूसरे लोग की काम है जो कि डिलीवरी करते हैं। तो इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि जो किस तरह से यह हो रहा है, आप लोगों का फूड पैकेजिंग तैयार हो रहा है, कब से हो रहा है और क्या क्वांटिटी जाता है और क्या क्या खाने में जाता है,
ये ये एक अप्रैल से हो रहा है और खाने में आपका दाल चावल सब्जी डेली चेंज होता है। सब्जी जैसे आज हो गया वेज बिरयानी हो गया, और फिर एक अप्रैल से स्टार्ट हुआ है ये। और यहाँ से जैसे हम लोग पैक करते हैं daily four fifty to five hundred people का जा रहा है, और यहाँ से पैकेजिंग करके फिर डिलीवरी बॉय आ रहे हैं, वो लोग अपने अपने एरिया में जाके डिलीवर कर दे रहे हैं।
क्या होता है ये क्षेत्र, कितने मतलब कितने रेडियस क्या है ये,
और इसका रेडियस जैसे मंडई हो गया, कोलगट्टी हो गया, मिल्लत कॉलोनी हो गया, ये सारा एरिया कवर कर ले रहे हैं। तो सारे एरिया का अपने अपने लड़के डिलीवरी बॉय अपने अपने वो लेते हैं पैकेट और यहाँ से फिर चले जाते हैं। तो per day near about five hundred people का।
क्या नाम है?
मेरा नाम आशिफ कमर हुआ।
हमारे साथ आसिफ थे, इन्होंने बताया है कि और माफ़ भी करेंगे, मैंने तीन सौ लोगों का बताया था, जबकि यहाँ साढ़े चार सौ से पाँच सौ लोगों को जो है प्रतिदिन दोपहर का खाना पहुँचाया जाता है। और देख सकते हैं कि एक जो यहाँ पर अभी तैयार भी हो रहा है, वहाँ पर भी देखते हैं कि क्या कुछ तैयारी चल रहा है और किस तरह से यहाँ बनाया जा रहा है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ देखने को मिली कि हाइजीन का भी फुल ध्यान रखा जा रहा है। आप देख सकते हैं कि इस डेग में भी जो है वो वेज बिरयानी ही प्रिपेयर हो रहा है। तो इसके बारे में बताना चाहूँगा कि यहाँ जो क्षेत्र के हैं राजा जिनका नाम हुआ, उनके सौजन्य से ही जो है इस पूरे कार्य को अंजाम दिया जा रहा है। और सबसे जो अहम इसमें बात है वो मोहल्ले के जो कुछ लड़के हैं उनका भी इसमें भरपूर सहयोग रहता है, चाहे वो प्रिपरेशन की बात हो या फिर डिलीवरी की बात हो, सभी में उनका जो है योगदान पूरा रहता है। तो हमारे साथ जो है यहाँ पर राजा मौजूद है, राजा से जानने की कोशिश करेंगे कि आपने इसकी शुरुआत की है और करीबन आज चौदहवां दिन है। जैसा कि आपके कमेटी के ही सदस्य ने बताया कि एक तारीख से इसकी शुरुआत हुई है, आज चौदह दिन बीत गया है। कैसा लगता है जब लोगों के घर तक खाना पहुंचाते हैं और उनके चेहरे की मुस्कान जब आपको दिखती है तब?
असल में हम लोगों ने प्रयास किया कि कोई भी इंसान हमारे क्षेत्र में भूखा ना रह पाए। जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनको पका पकाया खाना और बिल्कुल स्वादिष्ट और पौष्टिक खाना उनके घरों तक पहुंचा जाए। इसमें हमारे सहयोगियों ने बढ़ चढ़ करके हमारा मनोबल भी बढ़ाया और अपने स्तर से जहां तक हो सका उन्होंने सहयोग भी किया, सहयोग राशि भी उपलब्ध करवाया। प्रत्येक दिन पचास किलो चावल, बीस किलो दाल, बीस किलो सब्जी की खपत है और वो अच्छे से हम लोग जिस तरीके से होटल में डिलीवरी होता है उस तरीके से पैकेजिंग बना करके विभिन्न विभिन्न इलाकों के विभिन्न विभिन्न मोहल्लों के जो हमारे लड़के हैं, जो हमारे सहयोगी हैं, वो आते हैं और बाज़ाब्ता घर में जा कर के एक से डेढ़ के बीच में उनको खाना डिलीवरी कर देते हैं। ठीक है। और ये आइडिया हमारे पास में आया कि जब हमने देखा कि सूखा राशन अगर हम किसी को उपलब्ध करवा रहे हैं तो सिर्फ चावल या गेहूं दिया जा रहा है सरकार की ओर से, खाना बनाने के लिए और भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, सबसे अहम चीज़ ईंधन की ज़रूरत पड़ती है। बहुत सारे लोग जो गैर कार्डधारी, जिनके पास राशन कार्ड नहीं है और सरकार अभी तक उन तक नहीं पहुंच पाई, तो हम लोगों की ओर से प्रयास है कि हम लोग अपने स्तर से उन तक पहुंचे और कोई भी व्यक्ति भूखा ना सोए। हमारा ये मकसद है, ये मंशा।
बेशक किसी एक इंसान से कोई चीज़ नहीं होता है, जब तक जो है कुछ लोग उसमें शामिल ना हो, कुछ लोग के सहयोग ना मिले तो वो कर पाना नामुमकिन सा जो है शब्द सामने आता है। ऐसे में मैं बताना चाहूँगा कि इस तरह की, की जो पहल है वाकई काबिल तारीफ़ है। और हज़ारीबाग में मैं बताना चाहूँगा कि कई ऐसे जो है राजनीतिक दल के लोग हैं, कई सामाजिक संगठन के लोग हैं और कई ऐसे भी लोग हैं जो कि इस तरह के कार्यक्रम लगातार करवा रहे हैं, चाहे चाहे वो सूखे राशन की बात हो या फिर हज़ारीबाग में उन पांच दोस्तों की टोली जो प्रतिदिन शहर में घूमने वाले पशुओं के साथ साथ स्ट्रीट डॉग तक खाना पहुंचाते हैं। ऐसे में हज़ारीबाग के मंडई के लोगों की भी दाद देनी होगी कि प्रतिदिन साढ़े चार सौ से पाँच सौ लोगों की भूख मिटा रहे हैं और उनके घर तक खाना पहुंचा रहे हैं। सहयोगी कैमरा पर्सन अदनान के साथ Falak Shamim, the Frame Talks, Hazaribagh.